हिट एंड रन कानून को लेकर के देश भर में ट्रक चालकों ने जो हड़ताल की है, चक्का जाम किया है, उसका असर अब धीरे धीरे दिखना शुरू हो गया है। मध्य प्रदेश की राजधानी Bhopal के पेट्रोल पंपों पर सोमवार शाम से लंबी लंबी कतार जो है गाड़ियों की वो दिख रही है। मंगलवार सुबह भी तस्वीर बहुत ज्यादा नहीं बदली है और इसके पीछे की एक बड़ी वजह है कि पेट्रोल और डीजल लेकर के जो टैंकर्स पहुंचते थे पेट्रोल पंप पर, वो फिलहाल नहीं पहुंच रहे हैं और इसकी वजह से जो स्टॉक है वो कम पड़ सकता है और इसी डर से जो वाहन चालक हैं वो बड़ी संख्या में पहुंच रहे हैं पेट्रोल पंप पर गाड़ियों में फुल टैंक करवाने के लिए। और हम राजधानी Bhopal के जिस पेट्रोल पंप पर इस समय मौजूद है वहां पे भी अगर आप देखें तो जो टू व्हीलर हो या फिर फोर व्हीलर हो, उनकी लंबी कतार आपको दिख जाएगी। आमतौर पर यह तस्वीर नहीं दिखती है, लेकिन आप देखिए किस तरीके से यहाँ पे बड़ी संख्या में जो वाहन चालक हो या फिर दोपहिया वाहन चालक हो वो पहुंच रहे हैं पेट्रोल और डीजल भरवाने के लिए। और ये तस्वीर बताती है कि कहीं कोई आपात स्थिति बन गई हो, ऐसी एक तस्वीर जो है वो इस समय पेट्रोल पंप पर देखने को मिल रही है। और हाईवे पे भले ही अब ट्रकों की लंबी कतार नहीं दिख रही है क्योंकि उन्हें हाईवे से हटा करके किनारों पर लगवा दिया गया है प्रशासन की अपील करने के बाद, लेकिन पेट्रोल पंप पर जो है वो तस्वीर साफ दिख रही है। लोगों को लंबी कतारों में खड़े रहना पड़ रहा है और ये तस्वीर जो है ये अलग स्थिति जो है वो बयां करती है। मैं चाहूंगा मेरे कैमरा पर्सन से कि वो इधर ये दिखाएं और बात करने कुछ। क्या हो गया भैया, कितनी देर हो गई लाइन में लगे हुए?
कुछ नहीं, लाइन में लगे हैं बहुत टाइम से।
क्या हो गया आज अचानक से?
हाँ,
इतनी लंबी लाइन क्यों लग रही है, कुछ पता चला?
पता चला ड्राइवर ने स्ट्राइक कर दिया है, काम पे नहीं जा पा रहे तो अपने अपने।
अच्छा
हाँ, देख रहे हो कितना लंबी लंबी लाइन है। कल तो मिली नहीं पेट्रोल।
अच्छा, कल भी आए थे आप?
कल भी आए थे, कल मिली नहीं, खत्म हो गया था सारे फ्यूल स्टेशन में।
अच्छा सर, ये आप बताएं कि इतनी लंबी लाइन में कभी आप लगे Bhopal में इससे पहले?
नहीं, इससे पहले तो कभी नहीं लगा, लेकिन इस बार तो बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है कि दिक्कत क्या है कि यहाँ पर कानून कायदे बनते तो हैं, लेकिन पब्लिक परेशान पहले होती है कि आप कोई भी कानून बनाते हो तो पहले क्लियर कर दिया करें ताकि पब्लिक को समझ में आ जाए कि वो कानून क्यों बनाए।
अच्छा, आप काम पे जाने के लिए लेट होगा या समय पे हैं अभी?
बहुत लेट हो गया हूँ सर, आज तो मेरा हाफ डे लग गया।
हाफ डे ही लग गया। कितनी देर हो गई आपको लाइन में लगे हुए?
हाफ डे लग मुझे लगभग आधे घंटे से ज़्यादा हो गया है।
अच्छा, कभी ये इतनी लंबी लाइन इस पेट्रोल पंप पे आपने देखी है?
सर बारह साल हो गए Bhopal में रहते रहते नहीं देखा।
चलो आप तस्वीर दिखाता हूं मैं आपको। देखिए वो पीछे आप देखिए, दूर तक आपको लोग दिख जाएंगे जो इस समय पेट्रोल भरवाने के लिए लगे हुए हैं यहाँ पे। दूसरी तरफ अगर आप कारों को देखें तो ये डीजल भरवाने की लाइन है, आ, लेकिन ये कतार जो है वो इतनी ज्यादा लंबी होगी शायद किसी ने सोचा नहीं होगा। कई सारे लोग हैं जो आधे आधे घंटे से इस लाइन में लगे हुए हैं। भैया कितनी देर हो गई आपको लगे हुए लाइन में?
एक घंटा हो गया।
अच्छा, आपको कुछ वजह पता है यहाँ पे क्यों इतनी लाइन लगी है आज? कुछ बात पूछा आप लोगों ने?
पूछा ना, पेट्रोल मतलब ख़त्म ही होगा पेट्रोल पंप पे।
अच्छा, नहीं पेट्रोल खत्म हो गया होगा तो अच्छा
अब रातों रातों से लाइन लग रही है, सभी लोग पेट्रोल डलवा रहे हैं, तो क्या है पेट्रोल ख़त्म होगा, पेट्रोल आ नहीं रहा है, आना जाना पूरे हो गया है, पैसे ही नहीं है इतने, फुल कहाँ से करवाएंगे।
फुल टैंक करवाने आए क्या आप?
चलिए, तो आप ये देखिए, ये तस्वीरें हैं और ये लोग जो है कहीं ना कहीं इस बात को लेकर के काफी ज्यादा निराश हैं कि नियम तो बन जाते हैं लेकिन नियम में बहुत ज्यादा जो है सफाई नहीं हो पाती और इस वजह से जो क्योंकि मामला साफ नहीं होता है तो एक ऐसी स्थिति बन जाती है जिसकी वजह से इस तरीके की परिस्थितियों का सामना इन तमाम लोगों को करना पड़ता है। बहरहाल मध्य प्रदेश की राजधानी Bhopal हो या फिर अन्य शहर हो, इसी तरीके की तस्वीरें सामने आ रही है जहां पे पेट्रोल पंपों पर सुबह से लंबी लंबी कतार गाड़ियों की लगी हुई है। लोगों में इस बात का डर है कि यदि पेट्रोल खत्म हो गया, उन्हें कहीं जाना हो तो फिर उन्हें पेट्रोल या डीजल शायद भविष्य में ना मिले जब तक हड़ताल खत्म ना हो, और इसीलिए सभी लोग पेट्रोल पंप की ओर कूच कर रहे हैं फुल टैंक करवाने के लिए और उसकी वजह से फिलहाल इस तरीके की तस्वीरें मध्य प्रदेश की राजधानी Bhopal के पेट्रोल पंपों पर देखने को मिल रही हैं। कैमरामैन अमरीश के साथ अवीश पाल सिंह, Bhopal.